Hello everyone, this is Pawan Sharma and guys I welcome you all to my channel. मैं अपने वीडियोस में कुछ टर्म्स यूज करता हूं जिनको आप बाद में पूछते भी किस टर्म का क्या मतलब है। कुछ टाइम से मैं एक टर्म यूज कर रहा हूं ORB, open range breakout. तो आज इस वीडियो में मैं आपको ORB समझाऊंगा, वो क्या होता है, उसका रेलेवेंस क्या होता है और कहां यूज होता है इसके लिए। तो सबसे पहले काम करते हैं, एक कोई भी चार्ट लेते हैं और ORB का मतलब समझते हैं कि ORB होता क्या है। बेसिकली ORB का मतलब होता है open range breakout, ठीक है, ORB ये एक intraday strategy है, only be to used only in intraday, मतलब इसका कोई और यूसेज नहीं है, ये सिर्फ इंट्राडे के लिए ही यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जब मार्केट ओपन होती है तो हम क्या करते हैं, हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, ये पॉपुलर टाइम फ्रेम है, ये मत सोचिएगा कि सिर्फ 15 मिनट ही है, 10 मिनट्स पे भी काफी सारे स्कैनर बताते हैं, 5 मिनट पे बताते हैं, लेकिन 15 मिनट एक ज्यादा पॉपुलर है। तो जो आपके trading setup के साथ में, आपके पेशेंस के साथ में सूट करे, आप वो टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। लेकिन जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो है 15 मिनट का। तो क्या होता है कि जब स्टॉक ओपन होता है, जब मार्केट ओपन होती है, तो पहली 15 मिनट की कैंडल, जो पहली कैंडल बनती है 15 मिनट की, ये वाली, सॉरी my mistake, ये वाली जो यहां पे है, ये ये पहली यहां से और यहां तक, तो आप क्या करेंगे ऐसे और इससे यहां पे ऐसे, ये लाइन प्लॉट कर दी जाती है। और इसके बाद में जो ब्रेकआउट आता है, मतलब इस लाइन के ऊपर जाए तो ये बनेगा बाय, इस लाइन के नीचे जाए तो ये बनेगा सेल। इसको कहा जाता है open range breakout. लेकिन इतना ही आसान होता तो हर कोई यूज कर लेता कि एक 15 मिनट का कैंडल लेता, ऊपर लाइन प्लॉट करता, नीचे लाइन प्लॉट करता और ट्रेड करना शुरू करता। नहीं, ऐसा नहीं होता। आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा और आपको एक setup के साथ में चलना पड़ेगा, थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, कुछ चीजों का एक्स्ट्रा ध्यान रखना पड़ेगा। तो वो चीजें जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं वो आपको एक चाहे तो नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि अगली बार आपको जो है काम आएगी। सबसे पहले इन स्टॉक को फाइंड कैसे करना है, ओके, सबसे बड़ी जो सॉल्यूशन है वो क्या है कि इन स्टॉक को आपको फाइंड कैसे करना है। तो आप क्या करेंगे, गूगल पे जाएंगे, गूगल पे आप लिखेंगे open range ठीक है, breakout scanner, open range breakout scanner, ठीक है, ये आपका आ गया। इसमें आपके पास में एक स्कैनर आएगा चार्टिंग के नाम से, सबसे टॉप में है, सबसे फर्स्ट वाला यही है चार्टिंग। शायद आप थोड़ा सा, अ, मूव नहीं कर रहा, let me just break it. ये देखिएगा, ये है चार्टिंग का। तो 15 minute open range breakout technical analysis scanner, ठीक है, चार्टिंग का है। और नीचे बहुत सारे हैं, जैसे ये देखिएगा रेंज ब्रेकआउट स्कैन, ये इंट्राडे स्क्रीनर डॉट कॉम का भी है, आप इसको भी यूज कर सकते हैं, पिवट trading वालों का भी है। तो कुछ स्कैनर आपको यहाँ मिलेंगे, लेकिन जैसे मैंने कहा ज्यादातर जो है 15 मिनट का पॉपुलर है, तो आप इस साइट पे जाके चेक कर सकते हैं। जब इस साइट को आप क्लिक करेंगे तो एक लिस्ट आपको मिलेगी। वो लिस्ट क्या होती है कि आपको नाइन ट्वेंटी, सॉरी, नाइन थर्टी फाइव पे वो लिस्ट आपको 9:30 के बाद में या तो 35 कीजिए, 32 कीजिए, कम से कम 9:32 के बाद में इस लिस्ट को आपको देखना है। ये लिस्ट क्या बताती है? वो लिस्ट ये बताती है कि कौन-कौन से स्टॉक जो हैं वो 15 मिनट में उन्होंने अपने रेंज को, वो क्या करती है, पहली कैंडल को, फर्स्ट जो कैंडल होती है उसका जो है वो कैलकुलेशन कर लेती है और उसके बाद में जो भी रेंज ब्रेकआउट होती है वो यहाँ पे जो स्टॉक है वो लिस्ट होने शुरू हो जाते हैं। तो ये स्कैनर आपको काम करेगा लाइव मार्केट में। तो पहली चीज तो ये है। लेकिन इस स्कैनर में एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि ये आपको थोड़ा सा डिलेड इंफॉर्मेशन देगा, मे बी आपको 9:35 तक ही आपको इंफॉर्मेशन मिले, तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, जल्दबाजी नहीं करनी है। तो पहली बात तो ये होगी, ये स्कैनर आपका आ गया, तो ये स्कैनर आप जो है 9:35 के बाद करेंगे तो आपको स्टॉक मिल जाएंगे। तो जो भी ये स्टॉक यहां आपको लिस्ट होंगे उन्हीं के बेस पे आपको ट्रेड करना है। ये तो हो गया एक पॉइंट। लेकिन जैसे मैंने कहा इतना आसान नहीं है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा चीजों का। अगली जो चीज है वो ये है कि जो 15 मिनट का फर्स्ट कैंडल होगा वो बिग नहीं होना चाहिए। अब पहला ही कैंडल इतना बड़ा बने, उसका क्या करेंगे आप? जितना कैंडल छोटा रहेगा, मतलब विद इन में भी हाफ परसेंट, मेरा मानना है कि विद इन हाफ परसेंट के बीच में अगर कोई स्टॉक है उसके आसपास, मतलब जरूरी नहीं कि हाफ परसेंट ही हो, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। अगर कोई स्टॉक का first candle with in half percent trade कर रहा है ऑफ इट्स प्राइस, अगर वो 3 रुपए का स्टॉक है तो 1.5 रुपीज कर लीजिए, 2000 का स्टॉक है तो 10 रुपीज कर लीजिए, 5000 का स्टॉक है तो मे बी 25 रुपीज से ज्यादा बड़ा कैंडल होना नहीं चाहिए, तब ये आपका थोड़ा सा एक्यूरेट होगा। तो सबसे पहला इंफॉर्मेशन ये है कि आप स्कैन करेंगे, स्कैन करने के बाद में जो स्टॉक है उनको चार्ट पे लेके आएंगे, चेक करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे कि उनमें से कौन सा स्टॉक ऐसा है जिसकी फर्स्ट कैंडल बहुत ज्यादा बड़ी नहीं है। तो मान लीजिए आपने उसमें से कोई एक स्टॉक पिक किया, एबीसी स्टॉक, उसकी जो फर्स्ट 15 मिनट की कैंडल थी, स्कैन करने के बाद में 15 मिनट का जो फर्स्ट कैंडल था उसका जो है 0.6% का ही कैंडल था, जो हाई और लो को मिला के पूरा कैंडल। तो ये एक ऑलमोस्ट आपका एक you can say perfect candle बन जाता है, क्योंकि बहुत बड़ा होता है तो मैक्सिमम मूवमेंट वो कवर कर चुका होता है, उसके बाद में शायद हमें मूवमेंट ना मिले। अगर ऐसा होता है तो ये एक परफेक्ट आपके लिए कैंडल बन जाता है। अब आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा नेक्स्ट स्टेप पे जाना है और वो नेक्स्ट स्टेप ये रहेगा, एक मिनट रुकेंगे प्लीज। नेक्स्ट स्टेप आपके लिए होगा कि जब आपका वो फर्स्ट कैंडल है, फिर आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन, जिसको आप अपर हॉरिजॉन्टल लाइन कह सकते हैं, एक लोअर हॉरिजॉन्टल लाइन कह सकते हैं, ये दो लाइन आप वहां प्लॉट कर देंगे उसके ऊपर। अब ये लाइन ऐसे दिखेंगी आपको, ठीक है। अब एक काम और करेंगे आप, इस पे आरएसआई ऐड कर देंगे, आरएसआई इंडिकेटर आप इस पे ऐड कर देंगे, RSI relative strength index default value पे आप यूज करेंगे, ठीक है। डिफॉल्ट मतलब जो भी आपने उसमें प्लॉट किया, जो भी सेटिंग है, आप उनको एक्सेप्ट करेंगे, उस एक्सेप्टेंस में कोई चेंज नहीं होगा, जैसा वो आता है वैसे ही, कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है आपको। तो आपने यहां पे डिफॉल्ट वैल्यू यूज करके आरएसआई प्लॉट कर दिया, कैंडल आपके सामने आ चुका है, दो लाइन आप प्लॉट कर चुके हैं, तो आपका सेटअप रेडी है। अब एंट्री का हमें ध्यान रखना है। हमें क्या करना चाहिए, अगर मान लीजिए ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करेगा तो यहां बनना चाहिए आपका बाय। लेकिन जैसे मैं हमेशा कहता हूं आपसे कि स्टॉक को थोड़ी देर एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर ट्रेड करने दीजिए। वो ट्रेड करने का मतलब होता है कंफर्मेशन। तो जब ये इसके ऊपर ट्रेड करेगा एटलीस्ट फॉर अनदर 10 मिनट, मतलब इसके ऊपर अभी तो गया ही है ना, पहली जो 15 मिनट की कैंडल थी, अब नेक्स्ट 15 मिनट को उसको ब्रेक किया है, इसका मतलब अभी तो गया है। तो ऐसे टाइम पे आप उसको 5 मिनट टाइम फ्रेम पे आप प्लॉट कर सकते हैं, क्योंकि लाइन तो प्लॉट हो ही गया। अब आप 5 मिनट टाइम फ्रेम पे लेवल्स तो चेंज नहीं होंगे, तो आप वहां उसको 5 मिनट पे चेंज करके नेक्स्ट जो 2 कैंडल्स रहेंगी आपकी, 2 ऑफ 5 मिनट ईच, इन दोनों कैंडल को आप इस पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड होते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। मतलब वो दोनों कैंडल इसके ऊपर होनी चाहिए, दोनों बुलिश होनी चाहिए। प्लस जब आरएसआई की बात आ रही थी तो आरएसआई उस टाइम पे पॉजिटिव होना चाहिए, ऐसे नीचे नहीं गिरना चाहिए। तो नीचे गिर रहा है तो आप सेल की तरफ ध्यान देंगे, ऐसे पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। आरएसआई पॉजिटिव है प्लस 60 के ऊपर है, जो आप यहां लेवल देखते हैं ना, ये इसके ऊपर है।
वापस से रिपीट कर रहा हूं, आपने स्टॉक को स्कैन किया, स्कैन करने के बाद में आपने स्कैन कब करेंगे, 9:35 पे, 9:32 पे आपको स्टॉक मिल गया, उसको आप लेकर आएंगे अपने चार्ट पे, उसकी फर्स्ट कैंडल देखेंगे, उसकी रेंज बहुत ज्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, 0.6 के आसपास या 0.5 के आसपास होना चाहिए। फिर आप एक लाइन प्लॉट कर देंगे, हॉरिजॉन्टल लाइन ऊपर नीचे, उसके बाद टाइम फ्रेम चेंज कर देंगे 5 मिनट का, फिर आप शुरू करेंगे आरएसआई को। उस टाइम पे आरएसआई होना चाहिए 60 के ऊपर, ठीक है, और पॉजिटिव 60 प्लस पॉजिटिव, और ये ट्रेड यहां पे है, आप स्टॉप लॉस रखेंगे अपना इसके नीचे, जो आपकी लाइन है ना यहां पे, इसके नीचे अपना स्टॉप लॉस रखेंगे और आप करेंगे बाय, ठीक है। ये हो गया हमारा बाय के लिए। अब बात करते हैं सेल के लिए। स्टॉक 15 मिनट का टाइम फ्रेम था, उसके नीचे गया तो दो पांच मिनट की कैंडल आपकी इसके नीचे ट्रेड करनी चाहिए, दोनों बेरिश कैंडल होनी चाहिए, और आपका आरएसआई जो है वो 40 के नीचे होना चाहिए, बिलो 40, मतलब 40 के ऊपर नहीं होना चाहिए, चाहे 39 ही सही, लेकिन होना चाहिए 40 के नीचे, तभी आप उसमें एंटर करेंगे सेल की तरफ, और जो रेंज है उसके थोड़ा सा ऊपर आप अपना स्टॉप लॉस डाल देंगे। इसका बेनिफिट क्या है? इसका बेनिफिट ये होता है कि यहां पे मिनिमम स्टॉप लॉस होता है, ठीक है, पॉइंट। दूसरा, ये ऑलमोस्ट आपके लिए ट्रेंड ट्रेड बनता है, जिसको आप ट्रेंड बोलते हैं ना, ये ट्रेंड ट्रेड बनता है, जिसको आप going with the trend. Third क्या होता है, इसमें जब रिवर्स होता है, मान लीजिए स्टॉक नीचे आया और वापस चला गया, तो चांसेस आपकी जो एग्जिट होती हैं, जिसको मैं हमेशा कहता हूं रिस्क के साथ में जो जोड़िएगा, एग्जिट बहुत क्लियर दिखता है आपको कि अगर वो वापस उसी लाइन में घुस गया तो ऑफकोर्स आप वहां से एग्जिट कर जाएंगे। जब तक उस लाइन के आसपास है, उस आपके स्टॉप लॉस के आसपास, क्योंकि स्टॉप लॉस में सिर्फ छोटा होगा तो घबराने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप कंटिन्यू करेंगे। लेकिन अगर उसके वापस अंदर एंटर कर रहा है तो chances are that it will go and touch the upper line. Hope में मत बैठिएगा, फटाफट वहां से एग्जिट कर लीजिएगा। तो ये जो intraday strategy है सबसे इजी है, लेकिन सही तरीके से यूज करना बहुत से लोगों को नहीं आता। उनको ये नहीं समझ में आता कि बहुत बड़ी कैंडल के बाद में नहीं एंटर करना चाहिए। और जो मोमेंटम है, ये मैं आपको आरएसआई कह रहा हूं ना, ये पॉजिटिव मोमेंटम है, ये नेगेटिव मोमेंटम है। तो जब पॉजिटिव मोमेंटम बनेगा तभी तो बाय करेंगे, और जब नेगेटिव मोमेंटम बनेगा तभी तो आप सेल करेंगे। और ये जो मैं आपको उस लाइन के ऊपर ट्रेड के लिए बोल रहा था कि इसके ऊपर जाके फाइव मिनट के दो कैंडल जो हैं वो स्टे करने चाहिए। ये आपकी कंफर्मेशन में हेल्प करेगा और स्टॉप लॉस आपका हमेशा मिनिमम रहेगा और ऐसे ट्रेड में आप एक लंबे टाइम फ्रेम तक या लंबे प्रॉफिट के लिए भी चेज कर सकते हैं, because you know if it goes back then stop loss is very low. So ये है आपका ORB। Hope this will be helpful. कोई अगर आपको एक्स्ट्रा क्वेरी है आपकी इस वीडियो को लेकर तो इसी वीडियो के नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Friends, that's all for today. I will see you into my some other video with more information about some new topic. Take care guys, have a nice day.